बड़े मॉल और सूपर मार्केट में खुद्रा सराव आउटलेट स्थापित करने के लिए एक्साइज विभाग द्वारा दिये गए प्रस्ताओं को फिलाल राज्य सरकार कोई फैसला नहीं सुनाई की तेलंगाना में एक्साइज विभाग ने अधिक राजश्व उत्पादन करने के प्रयास में बड़े मॉल और सूपर मार्केट में रिटेल आउटलेट स्थापित करने का प्रस्ताओ दिया था सरकार प्रस्ताओं के खिलाफ है क्योंकि ये महिलाओं के गुस्से को बढ़ा सकती है सूद्र कैनुसार उत्पाद शुल्क विभाग ने मॉल के प्रतिबंद के अनुरोध पर प्रस्ताओ दिया था अधिकारियों ने मुखेमंद्री के चंदर सेकर राओ की इजाजत के लिए इसे भेजा है इसी तरह के प्रस्ताओ पिछले साल भी बनाए गये थे उत्पाद शुल्क विभाग के सिरस अधिकारियों ने बताया कि मॉल में आउटलेट सलाना तीन सो करोड से चार सो करोड रुपे के अतिरिक्त राजश्वे के बीच पैदा होगा ये भी कहा गया है कि नई पहल के जरिये मॉल में विदेशी शराब की बिक्री बढ़ाने में मदद मिलेगी जब वाइन डिलर एसोसियेशन ने इस प्रता को विरोध किया तो ये समस्या सुरू हुई ये कहकर कि सूपर मार्केट ऐसी जगा है जहां बच्चों और महिलां और सभी आयू वर्क के लोग आते हैं सराब बेशना उचित नहीं है ये नियमित सराब व्यापार को भी प्रभावित करेगा